आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। देश में लोकसभा चुनाव के छठे चरण में उनसठ संसदीय सीटों पर आज मतदान किया जा रहा है। इस चरण में उत्तर प्रदेश में चौदह सीटों, हरियाणा की सभी दस सीटों, पश्चिम बंगाल, मध्यप्रदेश और बिहार में आठ आठ, दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की सभी सात और झारखंड की चार सीटों के लिए वोट डाले जा रहे हैं। चार करोड़ सैंतालीस लाख महिलाओं सहित करीब दस करोड़ सत्रह लाख मतदाता नौ सौ नवासी उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला करेंगे। मतदान के लिए एक लाख तेरह हजार मतदान केन्द्र बनाए गए हैं, जिनमें सभी आवश्यक प्रबंध किए गए हैं। चुनाव को सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सभी क्षेत्रों में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। इस चरण में प्रदेश की आठ सीटों भोपाल, विदिशा, राजगढ़, गुना, सागर, ग्वालियर, मुरैना और भिंड में मतदान किया जा रहा है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने बताया है कि अब तक मतदान शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा है। उन्होंने बताया कि सुबह मॉकपोल के दौरान दो सौ इकहत्तर मतदान केन्द्रों में ईवीएम मशीन खराब हो जाने के कारण बदली गई। अभी तक प्रदेश की आठ सीटों पर बयालीस प्रतिशत से अधिक मतदान हुआ है। भोपाल में इकतालीस, मुरैना में अड़तीस, भिंड में पैंतीस, ग्वालियर में उनतालीस, गुना में उनचास, विदिशा में सैंतालीस तथा राजगढ़ और सागर में पैंतालीस प्रतिशत मतदान होने की खबर है। प्रदेश की आठ लोकसभा सीटों पर हो रहे मतदान पर पेश है एक रिपोर्ट।
अनुकूल मौसम के कारण आज मध्य प्रदेश की सभी आठ लोकसभा सीटों भोपाल, मुरैना, भिंड, ग्वालियर, गुना, सागर, विदिशा और राजगढ़ में विभिन्न मतदान केंद्रों पर लंबी कतारें देखी जा रही हैं। लगभग सभी स्थानों पर महिला और युवा मतदाताओं में विशेष उत्साह नजर आ रहा है। प्रदेश में 18,000 से अधिक मतदान केंद्रों पर मतदान जारी है। मॉक पोल और मतदान के शुरुआती घंटों के दौरान तकरीबन 400 कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और वीवीपैट को बदलना पड़ा। सुचारू और शांतिपूर्ण मतदान सुनिश्चित करने के लिए अस्सी हजार मतदान कर्मियों और पैंतालीस हजार से अधिक सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया है। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह, साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया और विवेक शेजवलकर सहित कुल एक सौ अड़तीस उम्मीदवारों की किस्मत आज दांव पर लगी है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
भोपाल में पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत, मुख्य सचिव एसआर मोहंती, आयुक्त राज्य निर्वाचन आयोग बसंत प्रताप सिंह, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव, पुलिस महानिदेशक राज्य आर्थिक अपराध ब्यूरो केएन तिवारी, जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा तथा महापौर आलोक शर्मा ने भी मतदान किया। वहीं आम लोग भी उत्साह के साथ मतदान के लिए पहुँच रहे हैं।
सागर में जिला निर्वाचन अधिकारी प्रीति मैथिल ने कतार में लगकर मतदान किया। राजगढ़ में भी मतदान शांतिपूर्ण तरीके से चल रहे हैं। राजगढ़ कलेक्टर निधि निवेदिता ने आकाशवाणी को बताया कि
हम लोग राउंड पर हैं और ज्यादातर जगह पे अभी भी काफी लोग जो है उत्साहित हैं और बड़ी संख्या में वोट डालने के लिए बाहर आए हैं। साथ ही सभी मतदान केन्द्रों पे बहुत अच्छी व्यवस्था है, टेंट है, पानी है, कुर्सियां भी रखी गई हैं इंतजार करने के लिए। तो I think बहुत अच्छा और यहां पे अभी तक के कुल मिला के इंसिडेंट्स भी बहुत ही शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और बहुत ही व्यवस्थित रूप से अच्छा मतदान अपना संपन्न हो रहा है।
वहीं बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाता भी गर्मजोशी के साथ मतदान केन्द्रों पर मतदान के लिए पहुंच रहे हैं। लोकसभा चुनाव के सातवें और आखिरी चरण का चुनाव प्रचार जोरों पर है। इस चरण में प्रदेश के इंदौर, उज्जैन, देवास, धार, खंडवा, खरगोन, रतलाम और मंदसौर लोकसभा क्षेत्रों में उन्नीस मई को वोट डाले जाएंगे। विभिन्न राजनीतिक दलों के स्टार प्रचारक मतदाताओं को रिझाने के लिए इन क्षेत्रों में लगातार रैलियां कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी आज इंदौर और खंडवा के छैगांव माखन में रैलियों को संबोधित करेंगे। श्री मोदी कल भी प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वे रतलाम में रैली करेंगे। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका वाड्रा कल रतलाम लोकसभा क्षेत्र में जनसभा और इंदौर में रोड शो करेंगी। आईपीएल क्रिकेट में आज चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच हैदराबाद के राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में फाइनल मैच खेला जाएगा। ये मैच शाम साढ़े सात बजे शुरू होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपने गृहग्राम सीहोर जिले के जैतगांव में सपरिवार मताधिकार का उपयोग किया। मुरैना संसदीय क्षेत्र में मतदान के दौरान तेज हवाओं के चलते कई मतदान केन्द्रों पर लगे पंडाल और टेंट के जमीन पर गिरने की खबर है। और दिमनी विधानसभा के दो मतदान केन्द्रों पर प्रत्याशियों के अभिकर्ता के देर से पहुंचने से मतदान एक घंटे बाद शुरू हुआ। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुए। नमस्कार।